शौर्य योग। व्यक्ति अपना पराक्रम दिखाता है, जब उसके पराक्रम को सम्मानित किया जाता है तो पराक्रम शौर्य बन जाता है। पराक्रम हम सभी के पास होता है, लेकिन बहुत कम ही लोग होते हैं जिनको अपने पराक्रम पे के पश्चात शौर्य मिल जाए और वो पराक्रम सम्मानित हो जाए, शौर्य में तब्दील हो जाए। जैसे कोई पराक्रम दिखाता है अपने क्षेत्र में और पदक पा जाए तो उसका शौर्य, उसका गुणगान होने लगता है। तो जब पराक्रम का गुणगान होने लगे तो वो शौर्य कहा जाता है। कुंडली में किस प्रकार देखेंगे मित्रों? तीसरा भाव जो होता है कुंडली का, पहला, दूसरा और ये तीसरा। अब इस तीसरे भाव के हिसाब से ही, क्योंकि इसी को पराक्रम कहा जाता है। पराक्रम में मान लीजिए कि जो भी ग्रह हो वो बलवान होना चाहिए, तो इसको हम शौर्य का योग कहते हैं। तो अब जैसे यहाँ पर देखिए तीसरे भाव में एक लिखा है, यानी कि मेष राशि। अब मान लीजिए कि सूर्य यहाँ पर बैठे जाएं तो सूर्य मेष राशि में उच्च के हो जाते हैं, बलवान हैं। सूर्य की अपनी राशि पांचवी है, सिंह राशि, तो एक में वो बहुत ज़्यादा बलवान हो जाते हैं मेष राशि में। और इन सूर्य पर किसी की अच्छे शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो मैं जैसे यहाँ पर ये ग्यारहवें भाव में यहाँ पे मैं गुरु को अगर रख लेता हूँ, यहाँ पे गुरु अगर आ जाते हैं लाभ के भाव में, तो अब गुरु अपनी पांचवी दृष्टि से इस बलवान सूर्य को देख लेंगे। एक, देखिए ये घर एक, दो, तीन, चार, और गुरु की पांचवी दृष्टि इन पे पड़ जाएगी। ये तो हम सभी जानते हैं कि गुरु की पाँच, सात और नौ दृष्टि होती है। तो जब यहाँ बैठे गुरु की, और गुरु भी देखिए यहाँ पर धनु राशि में बैठे हैं, इस प्रकार गुरु भी उच्च के हैं और यहाँ सूर्य भी उच्च के हो जाए, तो बहुत आसानी से समझिए कि जब तीसरे भाव में बहुत अच्छा प्लेनेट बैठा हो बलवान और उस पर शुभ दृष्टि पड़ जाए, तो ये गुरु की दृष्टि पड़ जाए सबसे बढ़िया, तो व्यक्ति शौर्य का योग उस जातक को हो जाता है और उसका जो पराक्रम होता है उसका गुणगान देश विदेश में होने लगता है। तो बहुत आसानी से हमने जान लिया कि क्या होता है शौर्य योग। जानकारी स्पष्ट हो, श्री गणेश करें। Palm Blog को सब्सक्राइब करिए।